हमारे देश में लिव इन रिलेशनशिप को लेकर कोई भी कानून या एक्ट नहीं बना है। यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट की जो जजमेंट होती है, वही कानून का रूप धारण लिया हुआ है। लिव इन रिलेशनशिप का कॉन्सेप्ट अमेरिका और इंग्लैंड से आया, जो हम भारतीयों ने फॉलो करना शुरू किया आजकल के लड़के लड़कियों ने। तो अमेरिका और इंग्लैंड में जो भी इसके लिए एक्ट और लॉ बने हुए हैं, वहाँ की सुप्रीम कोर्ट जो ने जो भी जजमेंट पास किया है, बस उन्हीं का रेफ़र इंडिया में दिया जाता है और उसी के हिसाब से supreme court live in relationship के परेशानियों का फैसला सुनाती है। बाकी अगर कोई एग्रीमेंट नहीं मनाना चाहता है तो मैं तो कहूँगी अगर आप साथ रहते हैं या साथ रहना चाहते हैं लड़का लड़की तो साथ में एक जॉइंट अकाउंट ज़रूर खुलवाएँ जिसमें दोनों का नाम हो, बिजली पानी का बिल जिसमें दोनों का नाम हो, ताकि एक प्रूफ हो जाए आपके पास कि आप दोनों एक साथ रह रहे हैं। मतलब ये सब मैं इसलिए कह रही हूँ कि ठीक है, आप चाहे दोनों दूसरे पर कितना भी विश्वास करते हैं, लेकिन फिर भी कब किसकी नीयत क्या बदल जाए, कोई किस पे क्या केस कर दे, तो उसके लिए हमें मतलब लड़का लड़कियों को सावधानी बरतनी चाहिए। क्योंकि जब लिव इन रिलेशनशिप टूटता है, हो सकता है एक लिविंग पार्टनर उसको ख़त्म करना चाहता हो और दूसरा लिविंग पार्टनर उस रिश्ते को रखना चाहता हो। अगर मैं आपको कानून की बात बताऊं तो कानून के हिसाब से लिव इन रिलेशनशिप में वो रह सकता है जो सिंगल हो, मतलब लड़का लड़की दोनों कुंवारे होने चाहिए और 18 प्लस उनकी उम्र होनी चाहिए। सिंगल मतलब लड़का विधुर हो या लड़की विधवा हो, या लड़का तलाकशुदा हो और लड़की भी तलाकशुदा हो, मतलब सिंगल हो। एक लड़की एक ही लड़के के साथ लिव इन रिलेशनशिप में रह सकती है। उसी तरह एक लड़का एक ही लड़की के साथ लिव इन रिलेशनशिप में रह सकता है। कानून शादीशुदा को लिव इन रिलेशनशिप में रहने की इजाज़त नहीं देता है। अब आते हैं रिश्ते की बात पर।
इकट्ठे रह रहे हैं, दोनों में से कोई भी लिविंग पार्टनर जो रिश्ता ख़त्म करना चाहता है उससे तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, फिर आराम से अपना बैग उठा के निकल जाता है। पर दूसरा जो रिश्ता रखना चाहता है, ख़ासतौर लड़की, क्योंकि आपको पता है कि लड़कियां बहुत इमोशनल होती हैं, तो लड़की अगर रिश्ता रखना चाहती है तो वह बदला लेने के लिए लड़के के ऊपर rape का आरोप लगाने की सोच सकती है। लेकिन फिर भी मैं आपको बता दूं, कानून तब भी लड़के के ऊपर कोई कानूनी कार्रवाई नहीं करता है। वो क्यों? क्योंकि कानून ने पहले ही बोल रखा है कि लिव इन रिलेशनशिप में रहने के लिए 18 प्लस उम्र चाहिए, यानी बालिग उम्र है। और लड़की अगर बालिग है और लड़के के साथ रह रही है अपनी मर्ज़ी के साथ, तो वो उसके ऊपर कोई झूठा आरोप भी लगाती है तो लड़के के खिलाफ कोई भी कानूनी कार्रवाई नहीं की जाएगी। अगर आपने एग्रीमेंट बनवा रखा है कोर्ट से तो बहुत अच्छा रहता है। एग्रीमेंट किस कोर्ट में किसी अच्छे वकील से बनवाएं जिसमें ये लिखा रहता है कि आप दोनों के क्या नाम हैं, आप इस इस तारीख से एक साथ रहना शुरू कर रहे हैं और कोई फिक्स समय नहीं है कि कितना समय आप रहेंगे, क्योंकि आपको भी नहीं पता कि कितने फिक्स समय बाद आप एक दूसरे को पहचानने लगेंगे, एक दूसरे को समझने लगेंगे, एक दूसरे के लिए शादी के लिए मन बनाने लगेंगे, या ना बन जाने पर एक दूसरे को आप कब छोड़ देंगे, यह तो आपको भी नहीं पता। तो आप यह एग्रीमेंट में लिखवा सकते हैं कि हम दोनों एक साथ रहना इस तारीख से शुरू कर रहे हैं और इस बीच में हमारी कोई लड़ाई हो जाती है, मनमुटाव हो जाता है, हम एक दूसरे से के साथ रहना पसंद नहीं कर पा रहे हैं, दूसरे को छोड़ना चाह रहे हैं, तो कोई भी एक दूसरे पर कोई झूठा मुकदमा नहीं करेगा, मतलब उसको कानूनी तौर पर नहीं फंसाएगा।
लिव इन रिलेशनशिप में रहते हुए अगर कोई लड़की लड़के पर rape का आरोप लगा देती है तो उस लड़के के खिलाफ मैंने अभी पहले बताया कोई कानूनी कार्रवाई नहीं होगी, क्योंकि वह लड़की बालिग है, अपनी मर्जी से उस लड़के के साथ रह रही है, मतलब 18 प्लस है। अगर वह लड़की 18 साल से कम उम्र की होती है और लड़के पर कोई आरोप लगाती है तो उसे rape का केस माना जा सकता है। तो इसलिए मैं दोबारा कह रही हूँ तो कि शुरू से ही इस बात के लिए सावधान रहें कि लिव इन रिलेशनशिप में रहने के लिए दोनों की उम्र 18 प्लस होनी चाहिए। अब करते हैं थोड़ी सी और सावधानियों की बात। आप लड़के हैं या लड़की हैं तो दोनों की उम्र 18 प्लस होनी चाहिए। अगर आप लड़के हैं और लड़ और अगर 18 साल से कम लड़की के साथ आप लिव इन रिलेशनशिप में रह रहे हैं, मतलब एक नाबालिग लड़की के साथ आप लिव इन रिलेशनशिप में रह रहे हैं, तो वह लड़की आपके ऊपर rape का आरोप लगा सकती है। वह यह भी कह सकती है कि आप उसे बहला फुसलाकर अपने साथ लाते थे और उसके साथ लिव इन रिलेशनशिप में रह रहे थे। और इसी तरह अगर लड़के की उम्र कम है और लड़की की उम्र बड़ी है, लड़की की उम्र ज़्यादा है, तो लड़की के ऊपर भी केस हो सकता है, क्योंकि लड़का 18 साल से कम उम्र का है। तो फिर दोबारा वही बात कहूँगी कि लिव इन रिलेशनशिप में अगर आपको रहना है तो आपकी उम्र 18 प्लस होनी चाहिए। इस लिव इन रिलेशनशिप में रहने लड़के को इस लिव इन शिप रिलेशनशिप में हमेशा आपने देखा होगा कि लड़के को ही डर लगा रहता है कि लड़की उस पर केस कर सकती है। वह ये कह सकती है कि लड़के ने उससे झूठे शादी का वादा किया, उसे शादी का झूठा झांसा दिया, या उसे कोई नशीली चीज़ खिलाकर उसके साथ गलत काम किया।
तो सबसे अच्छा है जो मैं आपको ये सलाह दे रही हूँ कि लिव इन रिलेशनशिप में रहने से पहले एक एग्रीमेंट बनवा लें कि इस तारीख में हम एक दूसरे के साथ रहने लगे हैं। आप दोनों अपनी मर्ज़ी से इस रिश्ते में रह रहे हैं। और आपको एक बात और बताऊँ कि इस एग्रीमेंट को नोटरी ज़रूर करवाएँ, नोटरी रजिस्टर नंबर ज़रूर लें, साथ ही स्टैम्प भी लगवाएँ, ताकि एग्रीमेंट बनने के बाद आप दोनों बिना किसी डर के सेफ रह सकें। और ज़ाहिर है कि आप लड़की के साथ किसी रेंट में ही, कमरे में ही रहेंगे, तो बहुत ही अच्छा होगा कि आप लड़की के साथ रेंट एग्रीमेंट में दोनों का ही नाम लिखवाएँ, यानी रेंट एग्रीमेंट में आप दोनों का नाम हो। और एग्रीमेंट में यह भी लिखवाएँ कि रेंट कौन देगा। <coughs> वैसे तो दोनों एक दूसरे को परखने के लिए ही लिव इन रिलेशनशिप में रहते हैं, फिर भी यह बातें क्लियर रहनी चाहिए कि पैसा कौन खर्च करेगा, किचन का खर्च कौन करेगा, रेंट कौन भरेगा, घर का खर्च, कई खर्च होते हैं उन्हें कौन करेगा, बिजली का बिल कौन पर पे करेगा। यानी अगर खर्चे आप डिवाइड कर लेंगे तो कल को कोई पैसे के लेन देन को लेकर कोई बवाल नहीं खड़ा होगा। और जो हमारा कानून एक बात और कहता है कि एक लड़का एक ही लड़की के साथ लिव इन रिलेशनशिप में रह सकता है और एक लड़की एक लड़के के साथ ही लिव इन रिलेशनशिप में रह सकती है। शादीशुदा लड़का या लड़की को लिव इन इन रिलेशनशिप में रहने की कानून इजाज़त नहीं देता है, यानी दोनों का सिंगल होना बहुत ज़रूरी है, चाहे दोनों कुंवारे हों या एक विधुर है या एक विधवा है या एक या लड़का तलाकशुदा है और लड़की तलाकशुदा है। एग्रीमेंट में कोई एक लिविंग पार्टनर एक दूसरे को, एक दूसरे की फ़ोटो खींचकर या एक दूसरे की चालाकी से ऑडियो रिकॉर्डिंग करके या वीडियो रिकॉर्डिंग बनाकर उसको ब्लैकमेल नहीं कर सकता। यह बात भी आपको एग्रीमेंट में लिखवानी चाहिए। तो अगर कल को ये आपसी सहमति से दोनों अलग हो सकते हैं और अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ सकते हैं। और अगर मैं कानून की बात करूं तो वैसे लिव इन रिलेशनशिप में कोई बच्चा तो पैदा करने नहीं बैठता है, बस एक दूसरे को परखने के लिए ये लोग इकट्ठे रहते हैं। फिर भी एक बार बता दूं कि कानून लड़की को कई अधिकार देता है। मान लो लड़का लड़की लिव इन रिलेशनशिप में तो रह रहे हैं और लड़का उसके साथ मारपीट करता है, लड़ाई झगड़ा करता है, उसको पैसों से परेशान करता है, मतलब अगर लड़ाई झगड़ा करता है तो लड़की डोमेस्टिक वायलेंस का केस कर सकती है, उसको पैसे नहीं देता है तो लड़की मेंटेनेंस तक का केस कर सकती है। इस लिव इन रिलेशनशिप के एग्रीमेंट में आप यह भी लिखवा सकते हैं कि इसमें कोई ज़बरदस्ती नहीं है कि वो दोनों लिव इन रिलेशनशिप में रह रहे हैं तो शादी करनी ही पड़ेगी। अगर शादी करनी ही पड़ती, ज़रूरी होती तो लिव इन रिलेशनशिप में रहने का फ़ायदा ही क्या हुआ? तो ऐसा कोई किसी को फोर्स नहीं कर सकता और दोनों अपनी ज़िंदगी जीने के लिए आज़ाद हैं। कोई किसी की निजी ज़िंदगी में दखल अंदाज़ी नहीं कर सकता कि तुम कहाँ गए थे, किससे बात कर रहे थे, कब आ रहे हो, जैसे शादीशुदा ज़िंदगी में होता है। तो दोनों की ज़िंदगी अपनी आज़ाद की ज़िंदगी होती है। वो दोनों कभी भी एक दूसरे को आपसी सहमति से छोड़ सकते हैं। तो इसलिए मैं ये कह रही हूँ कि एग्रीमेंट बनवाने से आपको कानूनी तौर पे कोई परेशानी नहीं आएगी। ये लड़, ये झमेले ना हों जवाबदारी के या शादी ज़बरदस्ती करने के, तो इसी वजह से ही तो इंडिया में लोग अब लिव इन रिलेशनशिप में एक दूसरे को परखने के लिए रहने लगे हैं। अब मैं वीडियो एंड करती हूँ। प्लीज़ इस ek sabak चैनल को सब्सक्राइब करें, सब्सक्राइब करना फ्री।